दोस्तों वीडियो में एनालिसिस करने वाले हैं CESC SHARE के बारे में। क्लोजिंग फ्राइडे के दिन देखने को मिला one seventy one eighty seven rupees के पास। तो इस लेवल से अपना क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए, क्योंकि प्रीवियसली अगर बात की जाए तो स्टॉक में एक बड़ा हम लोग को मूव देखने को मिला, जो कि अराउंड एक सौ पच्चीस रुपये के पास से स्टॉक ने मोमेंटम करना चालू किया था, जो कि अराउंड दो सौ रुपये के ऊपर तक का मूव देखने को मिला। लेकिन अभी फिलहाल दो सौ रुपये के पास से लगातार फॉल देखने को मिल रहा है। तो क्या यहाँ से और फॉल देखने को मिलता है, बात करते हैं। स्टॉक में जिस हिसाब से देखा जाए तो प्रीवियसली हम लोग को मूव दिखा है, नो डाउट अगर इधर पे करेक्शन अपने को देखने को मिल रहा है तो नीचे के लेवल पर अगर किसी को फ्रेश बाइंग करना है तो बिल्कुल क्वांटिटी ऐड करेंगे और स्टॉप लॉस आएंगे एक सौ साठ रुपये के आसपास, क्योंकि जब तक सीएससी सस्टेन कर रहा है वन सिक्सटी रुपीज़ के ऊपर कोई दिक्कत की बात नहीं। अगर वन एटी सेवन रुपीज़ के पास से चार पाँच रुपये हम लोग को और भी फॉल देखने को मिलेगा तो किसी को नीचे के लेवल पे क्वांटिटी ऐड करना है तो बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि ऊपर के लेवल पर जिस हिसाब से मोमेंटम दिखा है स्टॉक अराउंड एक साइडवेज रेंज में हम लोग को ट्रेड करते हुए दिख सकता है। इस रेंज का जब भी ऊपर की तरफ दो सौ रुपये के ऊपर ब्रेकआउट देखने को मिलेगा, प्रीवियस की तरफ कुछ इस टाइप का रैली ऊपर की तरफ देखने को मिल सकता है, जिससे पहला स्टॉक का टारगेट निकलेगा जो कि अराउंड दो सौ तीस से लेकर दो सौ पचास रुपये तक का होगा। दूसरा टारगेट होगा तीन सौ रुपये तक का, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से इससे ज़्यादा तक का भी टारगेट हम लोग को देखने को मिल सकता है। तब तक के लिए इतना इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लोगों को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।